हेलो दोस्तों, आज मैं आपको Pushpa the rise part one movie को एक्सप्लेन करने वाला हूं। इसका सेकंड पार्ट जैसे ही रिलीज होगा मैं आपको जल्दी से जल्दी एक्सप्लेन करके वीडियो दे दूंगा। ये 2021 में रिलीज हुई एक्शन ड्रामा मूवी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपना कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इससे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है। अब बिना टाइम वेस्ट किए हम मूवी को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है एक छोटी सी एनिमेशन स्टोरी के साथ, जिसमें बताया जाता है कि ये मूवी की स्टार्टिंग नहीं बल्कि एंड है। और हमें इस एनिमेशन स्टोरी में समझाया जाता है कि लाल चंदन की लकड़ी को कैसे चेन्नई से जापान तक पहुंचाया जाता है स्मगलिंग करके। ये मूवी पूरी लाल चंदन की लकड़ी पे बेस्ड है। कैसे, ये हम इस वीडियो में जानते हैं। इस एनिमेशन स्टोरी के बाद हम डायरेक्ट एक आदमी को देखते हैं जो शेरशाह चिलम के जंगलों में एक टमाटरों से भरे ट्रक में लाल चंदन की लकड़ियों को छुपा के पुलिस से बचा रहा है। पुलिस उस आदमी के ट्रक के पीछे लगी हुई है और थोड़ी देर में ट्रक का पीछा करने के बाद पुलिस उस आदमी को पकड़ लेती है और फिर हमें एक्शन सीन देखने को मिलता है। इस फाइट के लास्ट में पुलिस उस आदमी को पकड़ के अपनी जीप में बिठा के ले जाने लगती है। तभी वो आदमी सभी पुलिस वालों को एक एक लाख रुपए देकर वहां से निकल जाता है और फिर पुलिस उससे उसका नाम पूछती है। वो जाते जाते अपना नाम बताता है Pushpa और कहता है नाम याद मत रखना। फिर हमें मूवी का टाइटल दिखाया जाता है Pushpa the rise part one. उसके बाद मूवी की स्टोरी एक साल पहले की दिखाई जाती है, जहां Pushpa एक फैक्ट्री में काम कर रहा होता है। थोड़ी देर में लंच ब्रेक हो जाने के कारण Pushpa लंच करने फैक्ट्री के बाहर आता है और एक चेयर पे पैर पे पैर रख के बैठ जाता है और चाय और ब्रेड खाने लग जाता है। तभी वहां पे उस फैक्ट्री का मालिक आ जाता है और Pushpa को ऐसे बैठे देख लेता है और अंदर जाके बहुत गुस्सा करता है। फिर फैक्ट्री का मैनेजर आके Pushpa को बोलता है ऐसे क्यों बैठा है भाई, मालिक नाराज हो रहे हैं। उसके रिप्लाई में Pushpa बोलता है कि मालिक को बोल दो काम देखे, टांग ना देखे, पैसे काम करने के देता है ना कि इज्जत करने के। उसके बाद मैनेजर बोलता है अगर यहाँ काम करना है तो तमीज से रहना पड़ेगा। लेकिन Pushpa वहां से अपना हिसाब क्लियर करके निकल जाता है, कहता है कि अपन ऐसे ही रहेगा। Pushpa के जाने के बाद फैक्ट्री का मैनेजर बोलता है कि ये अकड़ इसे बर्बाद कर देगी या इसे बहुत बड़ा आदमी बना देगी। फिर इस फैक्ट्री के मालिक का नौकर भी अपनी जॉब छोड़ के चला जाता है, ये कह के कि Pushpa एक दिन बड़ा आदमी बनेगा और साथ में मैं भी। फिर हम Pushpa को देखते हैं जो अपने घर में सो रहा होता है। बाहर से आवाज आ रही होती है मेरे पैसे कब तक दोगे। फिर Pushpa जाके देखता है कि जिससे Pushpa ने पैसे उधार लिए थे वो अपने पैसे मांगने आया हुआ है और उसकी माँ की बेइज्जती करने लग रहा है। उसकी माँ कहती है कि Pushpa ने अभी काम स्टार्ट किया है तो आपके पैसे जल्दी लौटा देंगे। लेकिन वो आदमी बोलता है कि Pushpa ने कोई काम स्टार्ट नहीं किया है, सब छोड़ के आ गया है, कैसे मेरे पैसे वापस करोगे। फिर Pushpa की माँ Pushpa को बहुत सुनाती है। फिर वो आदमी ये बोल के चला जाता है कि कल तक मेरे पैसे मुझे मिल जाने चाहिए। फिर हम देखते हैं कि Pushpa अपनी भैंस को गिरवी रख देता है और उस आदमी के पूरे पैसे ब्याज के साथ वापस कर देता है। फिर वो आदमी कहता है कि ठीक है Pushpa, मेरा सारा हिसाब क्लियर हो गया है। लेकिन Pushpa कहता है कि मेरा नहीं हुआ है, जो तूने कल सबके सामने मेरी माँ की बेइज्जती की थी उसका हिसाब अब तुझे सबको ये बोलकर देना होगा कि Pushpa ने पैसे वापस कर दिए हैं। लेकिन वो दो चार आदमियों को बोल के जाने लगता है। फिर Pushpa उसे मारता है और, और सभी घरों में लेके जाता है। उस आदमी से सबको बुलवाता है कि Pushpa ने उसके पूरे पैसे दे दिए हैं। फिर Pushpa काम की तलाश में एक जगह जाके बैठ जाता है जहां से सभी मजदूरों को काम के लिए ले जाया जाता है। लेकिन वहां जाके पता चलता है कि वहां एक जीप सौ वाले काम के लिए जाती है और एक जीप हजार वाले काम के लिए, दोनों में फर्क है। सौ वाले काम में जिंदा वापस आ सकते हैं, लेकिन हजार वाले काम में जिंदा आने की कोई गारंटी नहीं होती है। फिर Pushpa ये सुन के हजार वाले काम की जीप में बैठ जाता है और साथ में उसका दोस्त भी चला जाता है जिसका नाम केशव होता है। फिर हम देखते हैं काफी लंबे ट्रेवल के बाद Pushpa और बहुत से मजदूर लोग घने जंगलों में जाते हैं लाल चंदन के पेड़ों को काटने के लिए। और ये काम खतरनाक होता है क्योंकि इन जंगलों में पुलिस राउंड पे आती रहती है और इन पेड़ों को काटना गैर कानूनी है। लेकिन Pushpa और सभी मजदूर मिलकर बहुत से पेड़ों को काटने लग जाते हैं और फिर वहां पे अचानक से पुलिस राउंड पे आ जाती है और सभी मजदूर इधर उधर भागने लग जाते हैं। लेकिन Pushpa सभी को बोलता है कि इतने मेहनत से मजदूरी की है और दो चार पुलिस वालों के डर से भाग जाए तो ऐसा नहीं होगा, मेरे पास एक रास्ता है जिसमें सभी का भला होगा। फिर हमें डीएसपी गोविंदपा के बारे में बताया जाता है कि वो कितना खतरनाक है। वो जिसे पकड़ लेता है वो कभी बच नहीं सकता है, या तो मर जाता है या कभी छूटता ही नहीं है जेल से। उसके आने से पहले सब अपनी जान बचा के भागने लग जाते हैं। बताया जाता है कि पेड़ काटने और चेक पॉइंट से माल ले जाने का काम तभी हो सकता है जब गोविंदपा सो रहा हो, वरना ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर डीएसपी गोविंदपा वहां पे पहुंच जाता है और कहता है कि तुम सभी यहाँ क्या कर रहे हो। तभी उसमें से एक मजदूर बोलता है कि भेड़ चराने आए हैं, चरा के चले जाएंगे। लेकिन Pushpa वहीं पे कुल्हाड़ी की धार लगा रहा होता है। डीएसपी उसे देख लेता है। फिर Pushpa उसे कहता है कि तुम्हारी इज्जत करते हैं तभी आपके आने से पहले लकड़ियां छुपा दी, वरना सामने से लेके जाते तो आपकी इज्जत नहीं बचती। फिर गुस्से में डीएसपी Pushpa की गिरेबान पकड़ लेता है और पूछता है कि बता माल कहाँ है। लेकिन Pushpa उसे बोलता है कि साहेब तुम माल लेने आए हो या जो मिले उसे पकड़ने आए हो। तभी डीएसपी अपनी पिस्तौल निकाल लेता है और फिर सभी मजदूर अपनी कुल्हाड़ी लेके डीएसपी को डराने लग जाते हैं। फिर थोड़ी देर में डीएसपी और सभी पुलिस वाले वहां से निकल जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि पुलिस के आने से पहले ही सभी मिलके कटी हुई चंदन की लकड़ियों को पेड़ पे ऊपर छुपा देते हैं। फिर पुलिस के जाने के बाद सभी लकड़ियों को उतार लेते हैं और वहां से निकल जाते हैं। फिर Pushpa और सभी मजदूर कटी हुई लकड़ियों को अपने मालिक के पास लेके आते हैं और अपनी दिहाड़ी लेने लग जाते हैं। फिर केशव Pushpa से बोलता है कि मुझे अपने साथ रख लो। Pushpa बोलता है मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं है, सिर्फ बीड़ी के। लेकिन केशव बोलता है आप पहले जहाँ काम करते थे उन्होंने मुझे बताया कि आप एक दिन बहुत बड़े आदमी बनोगे और मुझे ना बहुत सारा पैसा कमाना है ताकि मैं गांव जा सकूं। Pushpa पूछता है कि कितना, तो केशव कहता है दस लाख रुपए। फिर Pushpa उसे देखता है और कहता है बस इतना ही।
चल जाके मेरी दिहाड़ी मजदूरी लेके आ। फिर केशव Pushpa की दिहाड़ी लेके आता है। तभी वहाँ पे डीएसपी गोविंदपा अपनी पूरी फोर्स लेके आ जाता है और सभी मजदूर वहाँ से भाग जाते हैं और Pushpa वहाँ पे खड़े लाल चंदन से भरे ट्रक को लेके निकल जाता है। पुलिस उसके पीछे जाती है, लेकिन कुछ देर पीछा करने के बाद Pushpa उस ट्रक को छुपा देता है और पुलिस की जीप के आगे आ जाता है और अपने आप जीप में आके बैठ जाता है। फिर डीएसपी Pushpa को लेके पुलिस स्टेशन में जाता है और Pushpa को जेल में बंद करके बहुत मारता है, लेकिन Pushpa को बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता है। सभी पुलिस वाले Pushpa को मारते मारते थक जाते हैं, लेकिन Pushpa को कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर Pushpa डीएसपी को गुस्सा दिला देता है, जिसकी वजह से डीएसपी Pushpa को और मारता है और पूछता है कि माल कहाँ है। Pushpa कहता है कि अगर मैंने बता दिया तो मुझे मेरा मालिक मार देगा। डीएसपी बोलता है कि मालिक कौन है तेरा? Pushpa बोलता है कि मैं ही खुद का मालिक हूँ, क्योंकि इस पूरे जिले में अपन का मालिक बनने की किसी की औकात ही नहीं है। फिर वहाँ पे एक पुलिस इंस्पेक्टर आता है जो कहता है कि सर इसकी चर्बी कैसे निकालनी है मैं बताता हूँ। फिर वो इंस्पेक्टर Pushpa के पास जाता है और बोलता है कि नाम क्या है तेरा? Pushpa बोलता है क्यों इंस्पेक्टर? इंस्पेक्टर कहता है केस बनाना है तेरे ऊपर, इसलिए। फिर Pushpa अपना नाम बता देता है, लेकिन पुलिस वाला बोलता है सरनेम क्या है, जो बाप का नाम होता है वो क्या है। फिर Pushpa ये बातें सुन के गुस्से में आ जाता है। फिर हमें Pushpa का बचपन दिखाया जाता है, जहाँ पे Pushpa अपनी माँ के साथ एक स्कूल में एडमिशन लेने जाता है और टीचर Pushpa से पूछता है कि तुम्हारा पूरा नाम क्या है। Pushpa अपना पूरा नाम बताता है Pushpa राज मुलेठी। लेकिन तभी वहाँ पे मुलेठी का सबसे बड़ा बेटा आ जाता है। टीचर से कहता है कि ये हमारे खानदान का नहीं है, ये नाजायज औलाद है और इसका नाम मुलेठी नहीं है। फिर मोहन Pushpa को अपने पास बुलाता है और कहता है कि तेरे बाप का नाम मुलेठी नहीं है, तेरा नाम सिर्फ Pushpa है, सिर्फ Pushpa राज, और इसके बाद तू कभी भी मुलेठी सरनेम नहीं लगाएगा। फिर Pushpa कहता है कि मेरा नाम Pushpa राज है और रोने लग जाता है। फिर हम देखते हैं कि दो पुलिस वाले Pushpa को एक ठेले पे खाना खिलाने के लिए लाते हैं और वहीं पे केशव भी होता है। फिर केशव पुलिस वाले को कहता है कि इतना नहीं मारना चाहिए क्योंकि इसके डेस्क से तुम्हें तनख्वाह आती है। फिर Pushpa और केशव उस ढाबे पे खाना खाने लग जाते हैं। फिर वहाँ पे एक कार आके रुकती है और हमें बताया जाता है कि ये सभी लोग लाल चंदन की स्मगलिंग करते हैं और ये कोंडा रेड्डी के भाई हैं और ये लोग कुल मिला के तीन भाई हैं। फिर हमें तीनों के बारे में बताया जाता है, जिसमें सबसे पहले हमें छोटे भाई जोली रेड्डी के बारे में बताया जाता है, जिसका शराब और शबाब के बिना दम घुटने लगता है। किसी औरत के बिना उसकी रात नहीं कटती और शादी चाहे किसी की भी हो, दुल्हन के साथ सुहागरात सिर्फ जोली रेड्डी ही मनाता है। फिर हमें बीच वाला भाई जक्का रेड्डी के बारे में बताया जाता है। तीनों भाइयों में सबसे ज्यादा दिमाग इसी के पास है, कितना माल आया, कितना पैसा आया, हर चीज का हिसाब किताब यही रखता है। बोले तो धंधा इसी के कंधे पे टिका हुआ है। फिर हमें सबसे बड़े भाई कोंडा रेड्डी के बारे में बताया जाता है। ये सबसे खतरनाक होता है। इसने एक लोकल गैंग से बदला लेने के चक्कर में छह लोगों को मार गिराया था। बदला लेना इनके लिए जीने से भी ज्यादा जरूरी था, इसीलिए जीप के बोनट से जीप में ही बम दे मारा और अपना दाया हाथ तुड़वा लिया और अपना सारा धंधा बाएं हाथ से ही संभाला। फिर हम वापस उसी ढाबे पे आ जाते हैं जहाँ पे Pushpa खाना खाने आया होता है और हम देखते हैं कि Pushpa को छुड़वाने वहाँ पे कोंडा रेड्डी के दोनों भाई आए हुए होते हैं और केशव को लगता है कि अब Pushpa भाई बहुत बड़ी चीज है। फिर जक्का रेड्डी Pushpa से कहता है कि पुलिस की मार के बाद उन्हें अपना मुंह नहीं खोला, काफी जिगरा है तुझमें। Pushpa कहता है कि ये लोग साल के साठ हजार मुश्किल से कमाते हैं, इनको बता के क्या फायदा, लुके कहीं के। फायदा तो तब है जब आप पूछे। जोली रेड्डी Pushpa की बेइज्जती करता है, लेकिन जक्का रेड्डी उसे काम की बात करता है कि बोल कितना चाहिए तुझे, तो Pushpa पांच लाख की डिमांड करता है। ये सुन के केशव एकदम से शौक हो जाता है कि भाई ने कितना पैसा मांग लिया। थोड़ी देर सोच के जक्का रेड्डी Pushpa को पैसे देने के लिए राजी हो जाता है और पूछता है कि माल किधर है, लेकिन Pushpa कहता है बोल के समझाऊंगा तो समझ में नहीं आएगा, साथ में चलता हूँ, लेकिन हाथ में तो जेवर है, पहले इन्हें खोलने का इंतजाम करो और बेल के लिए काले कोट को बुलाओ। लेकिन जोली रेड्डी इतना गुस्से में आ जाता है कि उसकी कॉलर पकड़ लेता है, लेकिन Pushpa कहता है अगर मुझे मार दिया तो माल कहाँ से पता करोगे। फिर Pushpa दोनों भाइयों को लेके माल के ठिकाने पे आता है और हमें दिखाया जाता है कि Pushpa ने पुलिस से बचने के लिए माल को पास के एक बड़े से तालाब में गिरा दिया था और फिर दोनों भाई मिलके माल के साथ ट्रक को भी निकलवा लेते हैं। फिर केशव कहता है कि भाई अपनी मजदूरी दे दो। फिर रेड्डी भाई Pushpa के पांच लाख रुपए दे देता है। फिर केशव Pushpa से कहता है कि भाई इतने पैसों से तो अपना सारा उधार चुक जाएगा और अपनी भैंस भी छुड़वा लेंगे। मूवी के शुरू में Pushpa ने भैंस गिरवी रखी थी। फिर Pushpa जिस कार में आया था उसका गेट खोलने लगता है, लेकिन तभी जोली रेड्डी उसे बोलता है कि अंदर कहाँ बैठ रहा है। नदी पार करने के बाद नैया और एक रात के बाद छमिया मेरे किसी काम की नहीं होती है। फिर उनके मुंह पे बीस का नोट मार के कहता है कि ऑटो पकड़ के आ जाना और वहां से चला जाता है। फिर Pushpa केशव से कहता है कि ये गाड़ी कितने की आती होगी। केशव कहता है ये बड़े डब्बे जैसी पांच लाख तक तो आ ही जाएगी। फिर Pushpa कहता है कि महंगाई कब बढ़ गई। केशव कहता है कि बचपन से ही बढ़ी है। तभी Pushpa कहता है कि चल एक खरीद के लेके आ। फिर केशव कहता है कि क्या भाऊ, लेकिन Pushpa कहता है कि लाल रंग की लेके आइयो। फिर Pushpa फिर से शौक में आ जाता है, लेकिन Pushpa कहता है जब पास में एक कोड़ी नहीं थी तब गाड़ी में आए थे, अब पास में इतना पैसा है तो पैदल जाएंगे तो अच्छा लगेगा क्या, जाके गाड़ी लेके आ। लेकिन केशव कहता है कि सारे पैसे खत्म हो जाएंगे, अगर ऐसी गाड़ी लेके आएंगे तो अपन फिर से गरीब हो जाएंगे। लेकिन Pushpa कहता है कि मैं यहाँ आया था गाड़ी में बैठ के तो जाऊंगा भी गाड़ी में ही बैठ के। केशव Pushpa को समझाता है लेकिन Pushpa नहीं मानता है, कहता है इज्जत का सवाल है, जाऊंगा तो गाड़ी में। फिर केशव लाल रंग की गाड़ी लेके आता है और फिर Pushpa उसमें बैठ के अपनी माँ के पास जाता है। उसकी माँ कहती है कहाँ से लाया ये गाड़ी तू, ऐसा क्या काम कर रहा है। लेकिन Pushpa कहता है चल गाड़ी में बैठ जा, तेरे लिए लाया हूँ। लेकिन Pushpa की माँ कहती है इतनी महंगी गाड़ी खरीदी क्यों। तो केशव कहता है कि आपको पानी भरने में प्रॉब्लम होती थी ना, इसलिए खरीद के लाया है। तभी Pushpa की माँ केशव से पूछती है तू कौन है। केशव कहता है मौसी मेरा नाम केशव है। फिर Pushpa अपनी माँ को गाड़ी में बिठा के अपने हाफ ब्रदर मोलेटी मोहन के घर के बाहर गाड़ी को घुमाने लग जाता है। फिर मोहन की बेटी बोलती है चाचा ने न्यू गाड़ी ली है, लेकिन मोहन कहता है वो गाड़ी का मालिक बन सकता है लेकिन तेरा चाचा कभी नहीं बन सकता। फिर कहता है कि गाड़ी ली होगी किसी के नाजायज पैसों से, नाजायज औलाद है ना। फिर Pushpa अपनी लाल गाड़ी में बैठ के कोंडा रेड्डी के पास जाता है क्योंकि जक्का रेड्डी उसे बुलाता है। गाड़ी में आने के कारण सभी केशव को Pushpa को सलाम ठोकते हैं और वहीं पे जोली रेड्डी भी बैठा होता है जो Pushpa को देखता रह जाता है। फिर Pushpa और केशव अंदर जाते हैं। Pushpa खड़ा रहता है। केशव कहता है कि बैठ जाओ भाऊ, लेकिन Pushpa कहता है कि नहीं, अभी कोंडा रेड्डी आएगा तब फिर सब खड़े हो जाएंगे, उसको काहे को इतनी इज्जत देनी। फिर थोड़ी देर में कोंडा रेड्डी वहां आता है और सभी खड़े हो जाते हैं। फिर कोंडा रेड्डी कहता है कि कितना माल पकड़ा गया। एक आदमी कहता है दस टन। फिर कोंडा रेड्डी उस आदमी को मारता है और कहता है कि दस टन माल पुलिस को दे दिया, शर्म नहीं आई। लेकिन वहीं पे एक आदमी बोलता है हम कभी कभी जाते हैं, लेकिन वो डीएसपी गोविंदपा हमें पकड़ लेता है। फिर Pushpa कहता है कि नाचना ना आए तो गाने को खराब नहीं बोलना चाहिए, गोविंदपा को क्यों इतना भाव दे रहे हो, ये बोलो ना कि तुम कर नहीं पाए। कोंडा रेड्डी कहता है ये कौन है। फिर जोली रेड्डी कहता है दो टके का मजदूर है और उसकी बेइज्जती करता है। लेकिन तभी जक्का रेड्डी सामने आता है और बोलता है कि मैंने ही इसे बुलाया था, इसका नाम Pushpa, ये वही है जिसकी मैंने बेल कराई थी। फिर फिर कोंडा रेड्डी कहता है तू ही है क्या जिसने हमारा माल और हम ही से पैसा वसूला। फिर Pushpa कहता है कि पांच लाख माल बताने के नहीं थे, तुम्हारे भाइयों को पुलिस के फटकों से बचाने के थे। फिर जोली रेड्डी बोलता है पुलिस के फटकों से बचाना नहीं, माल को चेक पॉइंट से पार कराना है, अगर दम है तो बात कर। फिर Pushpa कहता है कि इसमें दम की क्या जरूरत है, ये तो मैं दिमाग से भी कर सकता हूँ। फिर Pushpa कोंडा रेड्डी को कहता है तेरे पार्टनर लोग सभी ट्रक में माल के ऊपर थोड़ा सा टमाटर रखते हैं, अगर थोड़ा सा भी हिल जाए तो माल पूरा का पूरा पकड़ा जाता है, लेकिन मेरे पास एक आइडिया है, अगर आप पूछोगे तो मैं बता दूंगा। फिर कोंडा रेड्डी उसे कहता है कि तेरा आइडिया अच्छा लगा तो ठीक, वरना तेरे ऊपर का टिकट पक्का। फिर कोंडा रेड्डी सबको बाहर भेज देता है और फिर Pushpa उसे अपना आइडिया बताता है। फिर हम देखते हैं कि कोंडा रेड्डी के आदमी Pushpa के आइडिया को यूज करके एक दूध का ट्रक लेते हैं और उसे आधा काट के उसमें लकड़ियां भर देते हैं और बाकी के ऊपर वाले आधे में दूध डाल के Pushpa खुद पहला ट्रक लेके चेक पॉइंट पे जाता है और वहां पे उसे डीएसपी गोविंदपा रोक लेता है और उसकी पूरी चेकिंग करता है, लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता और फिर वो ट्रक को जाने देता है। फिर Pushpa डीएसपी को जाते जाते एक मिठाई का डब्बा देते हुए जाता है और फिर Pushpa कोंडा रेड्डी के पास जाता है। फिर कोंडा रेड्डी जक्का रेड्डी को बोल के सारा कॉन्ट्रैक्ट Pushpa को दिलवा देता है और कहता है कि इसके साथ ही रहना। फिर Pushpa कहता है कि साथ कोई भी रहे या ना रहे, लेकिन ये बताओ माल कितना मिलेगा। फिर जक्का रेड्डी बोलता है माल कितना भी हो रेट फिक्स है, एक करोड़ पे पांच लाख। लेकिन Pushpa मना कर देता है और कहता है कि माल में से चार टका चाहिए। फिर कोंडा रेड्डी कहता है चार टका लेके अपना नुकसान क्यों कर रहा है। Pushpa कहता है कि मुझे पैसों का लालच नहीं है, बस मेरे चार टका फिक्स कर दो। फिर केशव और Pushpa वहां से निकल जाते हैं। तभी केशव पूछता है कि तुमने एक लाख का नुकसान क्यों कराया। फिर Pushpa कहता है कि पांच लाख लेके भी हमको झुकना ही पड़ता है, लेकिन चार टका लेने के बाद पार्टनर बनेगा। अब कोंडा और मैं एक लेवल पे है, अब कंधे से कंधा मिला के काम करेंगे। फिर केशव कहता है कि कभी कभी तो मुझे लगता है तू साला लोमड़ी है। फिर हम केशव और Pushpa को देखते हैं, वो अपने दूध वाले ट्रक में दूध भरवाने के लिए गांव में आता है, लेकिन वहां सब लेडीज की भीड़ लगी होती है। फिर एंट्री होती है मूवी में हीरोइन की, जिसका नाम श्रीवल्ली होता है। जब तक इसे चिड़िया नहीं दिखती ये किसी को भी टैंकर में दूध नहीं डालने देती है। फिर इसे चिड़िया दिख जाती है और सभी लेडीज मिलकर टैंकरों में दूध भरना स्टार्ट करती है। लेकिन इन्हीं सभी के बीच में Pushpa श्रीवल्ली को देखता ही रह जाता है। फिर हम देखते हैं Pushpa के आइडिया से लकड़ियों को दूध के टैंकर में छुपा के चेक पॉइंट से निकालने का काम बहुत धड़ल्ले से चल रहा होता है और यहाँ पे Pushpa श्रीवल्ली को पटाने में लग रहा होता है। फिर हम देखते हैं कि दूध वाला ट्रक चेक पॉइंट पे रुकता है। डीएसपी गोविंदपा उसको चेक करता है और वो ट्रक पकड़ा जाता है। फिर उस ट्रक को चलाने वाले दो बंदे होते हैं, जिसमें से एक बंदा श्रीवल्ली का बाप होता है। फिर डीएसपी गोविंदपा दोनों को पकड़ के बहुत मारता है। फिर दोनों में से एक बंदा सच बता देता है कि हम तो बस मजदूर है, Pushpa ने हमसे ये सब करवाया। फिर डीएसपी उसे कहता है कि मैं तुम दोनों को छोड़ दूंगा, लेकिन तुम्हें मेरे लिए एक काम करना पड़ेगा। फिर हम देखते हैं कि श्रीवल्ली और उसकी सभी सहेलियां मूवी देखने के लिए थिएटर पे आती है, लेकिन पैसे पूरे ना होने के कारण वो मूवी नहीं देख पाती है। लेकिन उसी टाइम वहाँ पे केशव आ जाता है और सबसे कहता है कि मैं सबको मूवी की टिकट के साथ साथ एक्स्ट्रा पैसे भी दूंगा, लेकिन मेरा एक काम करना पड़ेगा, श्रीवल्ली को Pushpa को देख के मुस्कुराना पड़ेगा। पहले तो श्रीवल्ली मना कर देती है, लेकिन फिर सहेलियों के कहने पे मान जाती है। फिर सहेलियां कहती है कि कल सुबह गांव के मंदिर के पास ले आना। ये कह के सभी मूवी देखने अंदर चले जाते हैं और ये सब जोली रेड्डी सिनेमा हॉल के ऊपर से देख रहा होता है और सब में से किसी एक लड़की को उठाने की बात कर रहा होता है। हम देखते हैं कि Pushpa और केशव अगली मॉर्निंग में मंदिर के पास जाते हैं और केशव Pushpa से कहता है मैंने मंदिर में हजार रुपए का प्रसाद चढ़ाया है कि आज श्रीवल्ली तुम्हें देखेगी भी और मुस्कुराएगी भी। तभी वहीं पे श्रीवल्ली अपनी सहेलियों के साथ आती है और सबके कहने पे Pushpa को देखने लग जाती है और फिर मुस्कुराने लग जाती है। ये सब देख के Pushpa बहुत खुश होता है और केशव को कहता है कि वो मुझे देख के मुस्कुराई और अब अब तो उससे बात करनी पड़ेगी। लेकिन केशव मना करता है क्योंकि उसकी बात सबके सामने आ जाएगी, लेकिन Pushpa नहीं मानता है और श्रीवल्ली से बात करने के लिए चला जाता है। फिर Pushpa श्रीवल्ली से बोलता है कि तुझे अच्छा लगा ना मैं? श्रीवल्ली कहती है मुझे क्यों अच्छा लगेगा। Pushpa कहता है कि फिर तू हंस क्यों रही थी? श्रीवल्ली कहती है हंसने का पैसा मिला था, हमने उन पैसों से मूवी देखी और समोसा भी खाया, फिर भी पैसे बच गए। कल कहाँ आना है बता दे, आके हंस दूंगी और तुझे देख के मुस्कुरा दूंगी। Pushpa ये सब सुन के केशव पे बहुत गुस्सा होता है और उसे मारने के लिए उसके पीछे भागता है। फिर थोड़ी देर में Pushpa केशव को पकड़ के मारने लगता है। तभी केशव कहता है कि भाई तेरे लिए सब किया। फिर Pushpa कहता है कि मेरा चरित्र ऐसा है क्या जो पैसा देके लड़की को हासिल करेंगे, जोली रेड्डी समझा है क्या? फिर थोड़ी देर में Pushpa खुद केशव को कहता है कि हजार रुपए में उसने मुझे देखा और स्माइल की, तो तू पांच हजार रुपए देके किसकी बात करके आ। केशव मना करता है, लेकिन Pushpa कहता है तुझे ये करना पड़ेगा। फिर हम डीएसपी गोविंदपा को देखते हैं जो खाना खाते हुए उन दोनों से बात करता है कि हजार टन लाल चंदन की लकड़ियां तकरीबन 200 करोड़ का माल चेन्नई जाना है, पर वो अभी तक यहीं है। मंगल शीनू बार बार अपना अड्डा बदलता रहता है, कोंडा रेड्डी के गोडाउन में कहाँ छुपाएगा और माल वहाँ पहुंचते ही तुम मुझे पूरी खबर दोगे और पता है तुम्हें पचास पचास लाख का इनाम भी मिलेगा। फिर हमें मंगल शीनू से इंट्रोड्यूस कराया जाता है। ये स्मगलिंग सिंडिकेट का बॉस है। लाल चंदन को काटने वाले तो बहुत से लोग हैं, मगर उसे पंद्रह चेक पोस्ट से पास करा के उसकी मंजिल तक पहुंचाने का काम सिर्फ मंगल शीनू ही कर सकता है, इसलिए सिंडिकेट में इसकी दलाली चलती है।
इसके खिलाफ जाने वाला सिंडिकेट तो छोड़ो, कहीं भी आने जाने के लायक नहीं रहता है। फिर मंगल शीनू कोंडा रेड्डी के पास अपना सौ टन का लाल चंदन का माल लेके आता है उसे छुपाने के लिए। मंगल शीनू कहता है कि मेरा एक आदमी माल में से हेरा फेरी कर रहा था, मैंने उसे निकाल दिया। फिर कोंडा रेड्डी कहता है कि अगर वो पुलिस के पास गया तेरा भांडा फूट जाएगा। मंगल शीनू कहता है बस इसीलिए मैं तेरे पास आया हूँ मेरा सारा माल लेके, ताकि तू इस माल को अपने गोडाउन में छिपा सके, क्योंकि अभी इस माल को कुछ दिन है चेन्नई पहुंचने में। और फिर मंगल शेनू की वाइफ दक्षियानी कहती है अगर हमें कोंडा मामा पे भरोसा नहीं होता तो अपना माल यहाँ नहीं लाते। फिर दक्षियामी का भाई मोगिलीस कहता है कि यहाँ पे माल संभालने का काम जोली रेड्डी का है और उसे लड़कियों से फुर्सत नहीं मिलती है, माल क्या खाक संभालेगा, उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता, अगर माल उसके भरोसे पे छोड़ दिया तो सबकी लग जाएगी। फिर मंगल शीनू कहता है कि इसकी बात में दम है, जोली रेड्डी को गोविंदा आसानी से किसी लड़की के चक्कर में फंसा के यहाँ तक पहुंच सकता और वो गोविंदा हम में से किसी को भी छोड़ेगा नहीं और सिंडिकेट ने पूरे माल की जिम्मेदारी मेरे कंधों पे छोड़ रखी है। फिर कोंडा रेड्डी मंगल शीनू को कहता है कि एक बंदा मिला है, जब से उसने काम संभाला है पुलिस के हाथ एक भी लकड़ी का टुकड़ा नहीं लगा है, लो वो आ गया। तभी वहाँ पे Pushpa भी आ जाता है। फिर मंगल शीनू कोंडा रेड्डी से कहता है कि ये नया लड़का भरोसे का आदमी है ना। फिर मंगल शीनू Pushpa को देख के कहता है कि ये कर लेगा, चलो चलते हैं। थोड़ी देर में कोंडा रेड्डी मंगल शीनू से कहता है कि बंदे का क्या किया तुमने जो तुम्हारा माल में हेरा फेरी कर रहा था। ये सुन के मंगल शीनू वहाँ से निकल जाता है और हम देखते हैं कि मंगल शीनू की कार के नीचे वो आदमी मिट्टी में दबा होता है लेकिन जिंदा होता है। फिर कोंडा रेड्डी उसे अपनी बंदूक से मार देता है। ये देख के वो बंदा जिसने डीएसपी गोविंदपा ने बोला था मेरा काम करेगा, वो देख के डर जाता है। फिर अगले शॉट में हम देखते हैं कि Pushpa और केशव अपनी गाड़ी में बैठ के एक पुल पे आ जाते हैं और वहाँ पे श्रीवल्ली का वेट करते हैं, क्योंकि केशव ने श्रीवल्ली की सहेलियों को पांच हजार रुपए दिए होते हैं किस करने के लिए। थोड़ी देर में वहाँ पे श्रीवल्ली आ जाती है और शर्माते हुए डरते हुए Pushpa के पास गाड़ी में आके बैठ जाती है। फिर Pushpa किस करने की कोशिश करता है लेकिन श्रीवल्ली रोने लग जाती है और कहती है मैंने सोचा था जिससे मेरी शादी होगी मैं सिर्फ उसी से किस करूंगी, और फिर कार से उतर के चली जाती है। फिर केशव कहता है कि इसे किस करने के लिए इससे शादी करनी पड़ेगी क्या? तभी Pushpa कहता है कि पैसे मैंने दिए थे, मैं ही उसे किस करूंगा, चाहे मुझे उसके लिए उसे शादी ही क्यों ना करनी पड़े, पूरे पांच हजार रूपए वसूलूंगा मैं इससे। फिर Pushpa कोंडा के अड्डे पे जाता है जहाँ पे मंगल शीनू का माल पड़ा होता है। वहाँ पे आके Pushpa सभी को कहता है कि माल अभी तक यहाँ पे क्यों पड़ा है, इसको तो रात में ही चेक पोस्ट से पार करवाना था। लेकिन वहाँ पे से एक बंदा बोलता है कि जोली भाई रात में पार्टी कर रहे थे, माल लोडिंग की वजह से उनकी पार्टी खराब हो रही थी तो उन्होंने मना कर दिया। फिर Pushpa कहता है जोली कौन होता है माल रुकवाने वाला, पुलिस हमारे पीछे पड़ी है इस गोडाउन को ढूंढने के लिए। फिर Pushpa अंदर रूम में जाता है, वहाँ पर उसे एक लड़की मिलती है जो रो रही होती है, जिसके साथ जोली रेड्डी ने रात में पार्टी मनाई थी। फिर Pushpa उसको अपनी शर्ट पहना के केशव को बोलता है इसे गांव तक छोड़ के आ।
फिर जोली रेड्डी वहाँ पे गुस्से में आता है और Pushpa को कहता है कि तू कौन होता है लड़की को भेजने वाला, दो कोड़ी का मजदूर। फिर Pushpa कहता है कि मैं चार टके का पार्टनर हूँ, कोई मजदूर नहीं हूँ। फिर Pushpa को कोंडा रेड्डी का कॉल आता है और कहता है कि पुलिस को गोडाउन के बारे में पता चल गया है। ये सब बातें करते हुए जोली रेड्डी Pushpa को मार भी रहा होता है, लेकिन Pushpa सिर्फ कोंडा रेड्डी की बात सुन रहा होता है। फिर कोंडा रेड्डी कहता है कि माल गोडाउन से हटा दिया। Pushpa कहता है कहाँ भाई, सारी रात जोली रेड्डी यहाँ पे अय्याशी कर रहा था। तभी कोंडा रेड्डी गुस्से में आता है और कहता है कि हम बर्बाद हो जाएंगे, ये बहुत महंगा माल है। फिर Pushpa कहता है कि तुमने मेरे पे भरोसा किया है ना, माल का एक भी टुकड़ा पकड़ा गया तो नाम बदल दूंगा। ये कह के कॉल कट कर देता है। फिर Pushpa गोडाउन से बाहर आता है और सोचने लग जाता है। फिर थोड़ी देर में Pushpa केशव को पैसे देता है और कुछ कहता है। फिर सारी लकड़ियों को नदी में बहाना स्टार्ट कर देता है। फिर जोली रेड्डी कोंडा रेड्डी को कॉल करके बोलता है कि ये पागल हो गया है क्या, ढाई सौ करोड़ का माल है, ये सारा का सारा माल नदी में बहा रहा है। तभी कोंडा रेड्डी कहता है कि उसमें मंगल शेनू का भी माल है, अगर पुलिस ने माल पकड़ लिया तो हम इल्जाम Pushpa पे डाल देंगे, तेरा वहाँ रुकना ठीक नहीं है, तू निकल ले वहाँ से। फिर थोड़ी देर में वहाँ पे पुलिस अपनी पूरी फोर्स लेके आ जाती है। फिर हम केशव को देखते हैं जो वहाँ पे नदी पे बने बांध पे पहुंच जाता है और उस बांध के पानी को रुकवा देता है, जिससे कि सारी की सारी लकड़ियां बांध पे आके रुक जाती है। फिर हम देखते हैं कि डीएसपी गोविंदपा कहता है कि माल कहाँ है। फिर Pushpa कहता है कि जहाँ पे Pushpa मिलेगा वहाँ पे माल नहीं मिलेगा और जहाँ पे माल मिलेगा वहाँ पे Pushpa नहीं मिलेगा। दोनों को साथ में पकड़ने की तमन्ना पूरी नहीं होने वाली। फिर डीएसपी गोविंदपा Pushpa से कहता है कि तुझे पता है कि तू क्या कर रहा है, तू तो जहन्नुम से भी बदतर है। फिर Pushpa कहता है कि ये दुनिया है साहेब, यहाँ बदतर और अच्छा क्या है, सब इसी दुनिया में है। इसी दुनिया ने आपको बंदूक दी और इसी दुनिया ने मुझे कुल्हाड़ी दी। Pushpa को पेजर पे मैसेज आता है कि माल ठीक है। फिर Pushpa पुलिस को कहता है कि मैं तो अपनी जंग जीत गया, अब ले चलो जहाँ लेके जाना है। डीएसपी Pushpa को लेके नहीं जाता है और कहता है कि आज तो तू जीत गया, लेकिन तुझे पता है तू बहुत जल्द हारने वाला है। आज चाहे तू जीत का जश्न मना ले, लेकिन कल तू हार का मातम भी मनाएगा। ये कह के वहां से चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि मंगल शेनू एक पार्टी देता है जिसमें सिर्फ सिंडिकेट के मेंबर नहीं बल्कि पुलिस वाले, पॉलिटिशियन वाले सब बंदे आए होते हैं। Pushpa भी आया हुआ था क्योंकि उसने इतना सारा मंगल शेनू का माल पकड़ने से बचाया था, जिसकी वजह से Pushpa एक रात में सबका हीरो बन गया था। फिर मंगल सीनू का साला उस माल को बेचने के जो पैसे आते हैं उसका हिसाब करता है। इसी पार्टी में सब सिंडिकेट के मेंबर और पुलिस और पॉलिटिशियन सबको सबका हिस्सा देता है। फिर मंगल सीनू की गैंग के दो बंदे बाथरूम कर रहे होते हैं, तभी बोलते हैं कि मंगल सीनू की पार्टी क्या मस्त है ना, और कहता है कि मंगल सीनू ने मॉर्गन भाई से एक टन का दो करोड़ लिया है और बाकी सबको पच्चीस लाख रुपए दे रहा है, क्या येड़ा बना रहा है सिंडिकेट के लोगों को। ये सारी बातें Pushpa सुन लेता है क्योंकि Pushpa भी वहीं पे बाथरूम करने आया होता है और सीधा कोंडा रेड्डी के पास जाता है और कहता है कि मंगल सीनू हमें पागल बना रहा है, हमें एक टन का पच्चीस लाख देता है और खुद एक टन का दो करोड़ लेता है। ये सुन के कोंडा रेड्डी हिल जाता है और कहता है कि तुझे ये सब कैसे पता चला। Pushpa कहता है कि अपना नागेश है ना, उसने मंगल शेनू का मोबाइल चेक किया कि मंगल शेनू किसी चेन्नई के मोर्गन को माल बेच रहा है। फिर कोंडा रेड्डी कहता है कि मुझे तो पहले ही पता था क्योंकि वो बहुत सी प्रॉपर्टी खरीद रहा था। और वो फिर कहता है कि अब क्या करे। फिर Pushpa कहता है कि चलो मंगल शेनू से बात करते हैं। जका रेड्डी कहता है कि मंगल शेनू से रेट बढ़ाने की बात करे, लेकिन कोंडा रेड्डी मना कर देता है और कहता है कि ऐसे ही रेट बढ़ाने की बात नहीं कर सकते हैं क्योंकि उससे अपने पुराने रिश्ते हैं, अगर उसे बुरा लग जाएगा तो अपने रास्ते लग जाएंगे। लेकिन तू एक काम कर, तू खुद जाके रेट बढ़ाने की बात कर, अगर वो माना तो आधा हिस्सा तेरा आधा हिस्सा मेरा, अगर नहीं माना तो तू कौन मैं कौन, हम एक दूसरे को नहीं जानते हैं, क्या बोलता है। फिर Pushpa कहता है कि फिर रहने दो, उससे बात कौन करेगा। फिर कोंडा रेड्डी कहता है ठीक है मैं देखता हूँ। फिर हम केशव और श्रीवल्ली के पापा को साथ में देखते हैं। केशव कहता है कि औकात देख रहे हो ना Pushpa भाई की, अब तो बड़ा आदमी बन गया है, अब अपनी लड़की की शादी उससे करा दो। लेकिन श्रीवल्ली के पापा कहते हैं कि ऐसे कैसे करा दूं, उसके खानदान का पता नहीं है, अपनी लड़की उसे कैसे दे दूं। फिर केशव कहता है कि ये मुलेठी वेंकटेशन रमन का सबसे छोटा बेटा है। ये सुन के श्रीवल्ली के पापा मान जाते हैं और हाँ भर देते हैं। फिर हम देखते हैं कि Pushpa अपनी माँ और गांव वालों को लेकर श्रीवल्ली के घर पे आता है शादी के लिए, लेकिन तभी वहाँ पे मुलेटी मोहन आ जाता है जो उसका हाफ ब्रदर होता है और उसकी शादी तुड़वा देता है। श्रीवल्ली के पापा को सारी सच्चाई बता देता है कि ये तो नाजायज औलाद है और मेरी फैमिली से इसका कोई रिश्ता नहीं है। ये सब सुन के Pushpa मोहन को मारने लग जाता है, लेकिन गलती से वो अपनी माँ को मार देता है जिससे कि उसकी माँ बेहोश हो जाती है। फिर मुलेटी मोहन वहाँ से चला जाता है और Pushpa अपनी माँ को लेके हॉस्पिटल में आ जाता है। इसी बीच हम देखते हैं कि Pushpa के फादर की जब मौत हुई थी तब भी मुलेटी मोहन और उसके छोटे भाई ने मिलकर Pushpa और उसकी माँ को उसके पापा के लास्ट दर्शन भी नहीं करने दिए थे। फिर हम Pushpa और केशव को हॉस्पिटल में देखते हैं जो अपनी माँ के लिए वहाँ पे होता है। फिर कुछ घंटों के बाद Pushpa की माँ को होश आ जाता है और उसकी माँ कहती है कि सब मेरी गलती है, तेरे पापा ने मुझसे कहा था कि तुझे मेरा प्यार चाहिए या समाज में इज्जत, तो मैंने प्यार को चुना था, लेकिन मुझे नहीं पता था ये प्यार तेरी समाज में इतनी इज्जत छीन लेगा, मुझे माफ कर दे बेटा। फिर Pushpa ये सब सुन के वहाँ से चला जाता है और केशव को कहता है कि मैं पाँच साल का था जब मोहन मेरे घर पे सब छीन के ले गया, मेरे गले में एक लॉकेट था जिसमें मेरे और मेरे पापा की एक तस्वीर थी, वो भी छीन के ले गया। और फिर Pushpa गुस्से में आ जाता है और कहता है कि अब मैं सब वसूलेगा, चाहे वो दस रुपए हो चाहे वो दस करोड़ रुपए हो, मैं सब वसूलेगा, चाहे मंगल सीनू हो या कोंडा रेड्डी, मैं सब वसूलेगा। फिर हम मंगल शेनू के घर को देखते हैं जिसमें मंगल शेनू का साला नागेश को मार रहा होता है क्योंकि वो पैसे बढ़ाने के लिए उसके पास आया होता है। तभी वहां पे Pushpa आ जाता है। फिर मंगल शेनू के पास एमएलए का कॉल आता है, कहता है कि तेरे पास नागेश होगा, उसका भाई मेरे पास आया है, इस बार उसे छोड़ दे, आगे से गलती नहीं होगी। लेकिन मंगल शेनू कहता है कि आपने पाँच मिनट लेट कर दिया, उसे मैंने पाँच मिनट पहले ही मार दिया था, अब मैं कुछ नहीं कर सकता। फिर एमएलए का कॉल कट कर देता है और फिर नागेश को मरवा देता है अपने साले से। ये सब Pushpa देख रहा होता है। फिर मंगल शीनू Pushpa को समझाता है कि पैसे बढ़वाने वालों का यही हाल होता है, पता है ना कितना काम करना पड़ता है, पंद्रह चेक पॉइंट से बचाना होता है। तभी Pushpa कहता है कि सही कह रहे हो, मुझे भी पंद्रह चेक पोस्ट पार कराना बहुत मुश्किल था, लेकिन फिर मैंने और मेरी टीम ने मिलकर माल चेन्नई पहुंचा दिया। मंगल शीनू कहता है कि तुझे किसने बोला ये करने को? तो Pushpa कहता है वो क्या है ना, तुम पच्चीस लाख देते हो जिसमें हमारा पूरा नहीं पड़ता, अगर तुम एक टन का एक खोखा दो तो मैं माल तुम्हें बेच दूंगा। लेकिन मंगल मना कर देता है। फिर कहता है कि नागेश किसे माल बेचने वाला था? मंगल शीनू का साला कहता है कि चेन्नई के मॉर्गन को। तो Pushpa कहता है कि मैं उसे ही माल बेच दूंगा अगर तुम लोग नहीं मानते हो तो। तभी मंगल शीनू का साला कहता है कि ये पच्चीस का पचास करवाने आया था, तब इसका ये हाल हुआ है, तू सोच तू तो एक खोखा मांग रहा है, तेरा क्या हाल होगा। तभी Pushpa कहता है कि हाँ मैं समझ गया, तभी मैं भी यहाँ पे पच्चीस का पचास ही करवाने आया था, लेकिन यहाँ पे आके देखा कि कितना रिस्क है, ये देख के मेरे भाव बढ़ गए, इसलिए एक खोखा मांग रहा हूँ, एकदम जायज है ना। फिर Pushpa कहता है कि माल एक खोखे में लेता है तो सब आपस में बात करके मुझे कॉल कर देना, और वहां से चला जाता है। फिर मंगल शीनू का साला कहता है कि टपका दूं क्या इसे? फिर मंगल शीनू कहता है कि जब वो यहाँ पर था, जब तेरी फट गई, अब वो चला गया है तो अब उसे टपकाने की बात कर रहा है। फिर तभी वहां पे Pushpa वापस आ जाता है और मंगल शीनू का फोन लेके चेन्नई के मॉर्गन को कॉल करता है और कहता है कि मैं Pushpa सिंडिकेट मेंबर बोल रहा हूँ, मुझे मंगल सीनू को माल नहीं बेचना है, डायरेक्ट माल खरीदेगा क्या? वैसे माल चेन्नई पहुंच गया है, मैं चेन्नई कल आऊंगा तो कल रेट फिक्स कर लेते हैं। मंगल शीनू के आदमी Pushpa को मारने लग जाते हैं और हमें यहाँ पे Pushpa का फिर से एक एक्शन शॉट देखने को मिलता है और Pushpa यहाँ पे सभी को मार के निकल जाता है, ये कहता हुआ कि झुकेगा नहीं। फिर Pushpa और केशव चेन्नई में मॉर्गन से मिलने के लिए जाते हैं। फिर थोड़ी देर में मॉर्गन से मीटिंग होती है और उसे अपना माल दिखाते हैं और बात फिक्स हो जाती है। लेकिन फाइनल करने से पहले Pushpa कोंडा रेड्डी को कॉल करता है और कहता है कि अब हम अपना माल मंगल शीनू को नहीं बेचेंगे, अब डायरेक्ट चेन्नई के मॉर्गन को माल बेचेंगे और मैंने यहाँ पे बात करके रेट फिक्स कर लिया है, यहाँ पे एक टन का डेढ़ करोड़ मिलेगा। अब आप बताओ कोंडा भाई को पच्चीस लाख में माल बेचना है या फिर यहाँ पर बेचना है डेढ़ करोड़ में एक टन। फिर कोंडा रेड्डी मान जाता है और कहता है कि डील फाइनल कर दे। फिर Pushpa कहता है कि अगर डील हो रही है तो मुनाफे का आधा मेरा और आधा तेरा, आपने मुझे बताया था मंगल शीनू की पार्टी में। फिर कोंडा रेड्डी अजीब सा मुंह बनाता है और मान जाता है। फिर हम देखते हैं कि जोली रेड्डी श्रीवल्ली के पापा और एक आदमी को मार रहे होते हैं क्योंकि उन्होंने पुलिस को जोली रेड्डी के ठिकाने के बारे में बताया होता है। यही ये वही दोनों आदमी होते हैं जिसे डीएसपी गोविंदपा पकड़ लेता है। फिर वहां पे जोली रेड्डी एकदम से एक आदमी को मार देता है और श्रीवल्ली के पापा से पूछता है कि तूने ऐसा क्यों किया, तो वो कहता है कि साहिब पुलिस ने पैसों का लालच दिया था, पचास लाख देने का वादा किया था, इसलिए सोचा था कि उन पैसों से बेटी की शादी कर दूंगा। फिर जोली रेड्डी अपने आदमियों से कहता है कि श्रीवल्ली को बुलाओ। फिर श्रीवल्ली वहां पे आती है और फिर जोली रेड्डी उसे कहता है कि एक रात के लिए तैयार होके मेरे कमरे में आ जाना और सुबह अपने पापा को साथ में ले जाना। ये सुन के श्रीवल्ली रोते हुए वापस से अपने घर में आती है और तैयार होने लग जाती है। फिर वो तैयार होके जोली रेड्डी के पास ना जाके Pushpa के पास चली जाती है, Pushpa के घर में, और वहां पे जाके Pushpa को सारी बातें बता देती है और उसके बाद अपने प्यार का इजहार कर देती है और उसे शादी करने के लिए बोलती है और कहती है अगर तू शादी के लिए हाँ करेगा तो ठीक है, वरना मैं जोली रेड्डी के साथ एक रात सो के अपने पापा को बचा के ले आऊंगी। लेकिन Pushpa पिघल जाता है। फिर हम देखते हैं कि जोली रेड्डी पहले ही अपने सभी आदमियों को पैसे दे के बाहर घूमने को भेज देता है और फिर श्रीवल्ली के साथ Pushpa जोली रेड्डी के अड्डे पे जाता है। फिर Pushpa जोली रेड्डी को समझाता है कि ये मेरी है, इसे छोड़ दे, लेकिन जोली रेड्डी नहीं मानता है और फिर Pushpa उसे बहुत मारता है और मारते मारते उसे बेहोश कर देता है। फिर हमें यहाँ पे एक और एक्शन सीन देखने को मिलता है। थोड़ी देर में वहाँ पे केशव आता है और कहता है कि अगर कोंडा भाई को पता चला तो हमें कोई नहीं छोड़ेगा। लेकिन Pushpa कहता है कि कौन बताएगा उसे। फिर Pushpa जोली रेड्डी से कहता है तू बताएगा अपने भाई को, लेकिन जोली रेड्डी कहता है कि इसके लिए मैं अपने भाई को कुछ नहीं बताऊंगा, मैं खुद तेरे से बदला लूंगा। और फिर Pushpa वहां से श्रीवल्ली को लेके केशव के साथ चला जाता है और श्रीवल्ली और उसके पापा को उसके घर पे छोड़ देता है। फिर कोंडा रेड्डी हॉस्पिटल में जोली रेड्डी से मिलने आता है और पूछता है कि किसने किया ये, लेकिन जोली रेड्डी कोंडा रेड्डी को कुछ नहीं बताता है। फिर Pushpa अपने घर में पैसे गिन रहा होता है और केशव डरा हुआ होता है, अगर कोंडा भाई को पता चल गया तो हमारा क्या होगा। Pushpa कहता है कि तू शांत रह, मैं देख लूंगा। फिर थोड़ी देर में वहां पे कोंडा रेड्डी आ जाता है और कहता है कि माल मॉर्गन के पास पहुंचा क्या? Pushpa कहता है कि हाँ भाई माल पहुंच गया है। फिर कोंडा रेड्डी कहता है कि कल तिरुपति जाके पैसे लेके आने हैं, हवाला का पैसा तेरे पास है ना? Pushpa कहता है कि हाँ भाई मेरे पास है, मैं टाइम से पहुंच जाऊंगा। फिर कोंडा के जाने के बाद केशव चेक करता है कि कोंडा भाई ने हमारी बात सुनी या नहीं, लेकिन Pushpa उसे कुछ नहीं कहता है। फिर Pushpa कोंडा रेड्डी और उसके आदमियों के साथ मिलकर तिरुपति जाता है और वहां पे पैसे लेके वापस आने लगता है, लेकिन कोंडा रेड्डी Pushpa को कहीं और ले जाता है और हम देखते हैं कि केशव को पता चल जाता है कि कल कोंडा रेड्डी ने हमारी सारी बातें सुन ली थी, अब वो Pushpa को मारने के लिए कुछ भी करेगा। फिर केशव Pushpa को पेजर करता है कि डेंजर। फिर कोंडा रेड्डी Pushpa को पकड़ लेता है और घने जंगल में ले जाके पटक देता है और वहां पर एक गड्ढा खुदवाने लग जाता है। फिर कोंडा रेड्डी Pushpa से कहता है तू इतना बड़ा आदमी बनने चला कि हमारे ही भाई को मारेगा, और उसके पास से दूसरे हवाले का नोट भी ले लेता है जिससे और पैसा मिलना होता है। और फिर Pushpa हंसने लग जाता है और कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम अपने भाई का बदला लेने के लिए मुझे मार रहे हो, तुम लोग सिर्फ पैसे के लिए मुझे मार रहे हो। तभी कोंडा रेड्डी उसे गड्ढे में गिरा देता है और उसके सर पर बंदूक तानता है, लेकिन तभी वहां पे मंगल शीनू का साला और उसके सभी आदमी आ जाते हैं और दोनों गैंगों के बीच में लड़ाई हो जाती है, जिसमें कोंडा रेड्डी तभी मर जाता है और जक्का रेड्डी भागने लग जाता है। फिर हमें मूवी का सबसे बड़ा और मजेदार एक्शन सीन देखने को मिलता है। इसमें Pushpa के चेहरे पे कपड़ा ढका हुआ होता है और वो सभी को एक एक करके मार रहा होता है। फिर थोड़ी देर में हम देखते हैं कि मंगल सीनू के साले ने जक्का रेड्डी को पकड़ लिया है और मारने के लिए से तैयार है। लेकिन वहाँ पे तभी Pushpa आ जाता है और सभी को मार देता है और मंगल सीनू के साले को पकड़ लेता है। फिर जक्का रेड्डी कहता है कि इसे जाने दे, लेकिन Pushpa ऐसा नहीं करता है। तभी वहाँ पे मंगल शीनू के साले के फोन पे मंगल शीनू का कॉल आता है और Pushpa उस फोन को उठा के बात करता है। मंगल शीनू Pushpa की आवाज सुन के डर जाता है और कहता है कि, कि साथ में धंधा करते हैं, मेरा पार्टनर बन जा, जो तू रेट बोलेगा वो दूंगा, लेकिन मेरे साले को जाने दे, उसे कुछ मत करना। लेकिन Pushpa कहता है कि उसको तो मैंने पांच मिनट पहले ही मार दिया, तुमने पांच मिनट लेट कॉल किया है, अगर पांच मिनट पहले कॉल किया होता तो वो बच जाता, लेकिन अब तो लेट हो गया। तभी मोगलिश बोलता है जीजा। तभी Pushpa उसे गोली मार देता है। फिर कहता है कि उस दिन मैंने कितना समझाया था ना, मैं किसी से डरता नहीं हूँ, फिर भी तूने मेरे पीछे बंदे भेजे, अब सुन ली ना गोली की आवाज। और अब एक बात और सुन, मैं यहाँ पे किसी के फड्डे में टांग अड़ाने नहीं आया हूँ, मैं यहाँ राज करने आया हूँ, राज, मैं झुकेगा नहीं। ये कह के मोबाइल छोड़ देता है। ये सब जक्का रेड्डी वहाँ पे देख रहा होता है और सुन हो जाता है। फिर सभी Pushpa और जक्का रेड्डी सभी वहाँ से कोंडा रेड्डी की लाश को लेके निकल जाते हैं। फिर हम सभी को देखते हैं कोंडा रेड्डी के घर पे सभी कोंडा रेड्डी की लाश पे फूल चढ़ा रहे होते हैं और वहाँ पे सभी लोग आते हैं। एमएलए भी वहीं पे आता है। एमएलए मंगलम शेनू को भी बुलाता है। जैसे ही मंगलम शेनू वहाँ पर आता है, जक्का रेड्डी उसे मारने के लिए बंदूक निकाल लेता है, लेकिन एमएलए सबको मना कर देता है कि यहाँ पर कोई भी खून खराबा नहीं चाहिए। फिर मंगल शेनू कोंडा रेड्डी की लाश पे फूल चढ़ाता है और एमएलए को कहता है कि मुझे मेरे साले की लाश दे दो, मैं यहाँ से चुपचाप चला जाऊंगा। लेकिन एमएलए कहता है कि पहले बैठ जा, फिर अपने साले की लाश लेके चला जाइयो। एमएलए मंगल शीनू से कहता है कि सिंडिकेट में तो भाईचारा था ना, तो फिर ये दुश्मनी कहाँ से आई। मंगल शीनू कहता है कि सीधा जाके मॉर्गन को माल बेचने की क्या जल्दी थी, लेकिन चक्का कुछ नहीं बोलता है। फिर Pushpa पैसों से भरा एक बैग एमएलए के सामने खाली कर देता है और एमएलए कहता है कि Pushpa ये क्या है, तो Pushpa कहता है कि ये तीन करोड़ है। एमएलए शौक हो जाता है और कहता है कि एक टन कितने में बेचा, Pushpa कहता है डेढ़ करोड़ में। फिर एमएलए मंगल शीनू से पूछता है कि ये सच है, मंगल शीनू कहता है कि मैं हिसाब बाद में दे दूंगा, ले, लेकिन इसने पहले मेरे साले को धोखे से मारा और यहाँ पे सबको भड़का रहा है। फिर Pushpa कहता है कि मैंने तेरे साले को नहीं मारा, मैंने कोंडा रेड्डी के कातिल को मारा है, वो एक छुरा लेके जक्का रेड्डी को मारने वाला था, मैं क्या करता, मैंने वही बंदूक लेके उसका सर खोल दिया। फिर मंगल शीनू गुस्से में आ जाता है और बंदूक उठा के Pushpa को मारने वाला होता है, तभी एमएलए उसे रोक लेता है। फिर मंगल शीनू कहता है एमएलए साहिब मेरे साले को मारने से पहले इसने मुझे फोन किया था, फिर भी इसने मार दिया। फिर एमएलए कहता है मेरी तरह तूने भी पांच मिनट लेट फोन किया होगा, तभी तो तेरा इतना बड़ा नुकसान हो गया, अब बंदूक साइड में रख और पैसों की बात निपटा। एमएलए पूछता है शीनू से कि तू बोल रहा है कि एक टन के पचास लाख मिलते हैं, इसे डेढ़ करोड़ कहाँ से मिल गया। फिर सभी मंगल शीनू को सुनाने लग जाते हैं। फिर मंगल शीनू बोलता है कि तुम सबको जवाब देना पड़ेगा क्या मुझे। फिर Pushpa कहता है कि ये मंगल शीनू भी पुलिस और सबको पैसे खिला के माल चेन्नई लेके गया और मैं भी पुलिस और सबको पैसे खिला के माल चेन्नई लेके गया, बल्कि तुमने जितना दिया उसका डबल दे के मैं माल लेके गया। सबको पैसे खिलाएंगे तो हम क्या बचाएंगे, हम सबको मिलके काम करना होगा, सिर्फ एक जगह कमीशन देना होगा, फिर सबके पास पैसों का ढेर लगेगा। फिर Pushpa कहता है कि शीनू भाई को बीच में से हटा के डायरेक्ट मोर्गन को माल बेचेंगे तो सीधा डेढ़ करोड़ का माल बिका है, अगर हम सब एक साथ काम करेंगे तो दो करोड़ का माल भी बिकेगा। फिर Pushpa सबको समझाता है कि सबको मिलके काम करना होगा और देखना पैसे ही पैसे होंगे सबके पास, क्योंकि अपने पास जो माल है वो दुनिया में कहीं नहीं मिलता है, ये माल सिर्फ हमारे ही जंगलों में मिलता है और ये हमारा ही माल है और हम ही सबके सामने भीख मांगते हैं। फिर Pushpa कहता है कि हमारा माल खरीदने के लिए बहुत बंदे लाइन में लगे हुए हैं। फिर जक्का रेड्डी एमएलए को कहता है कि Pushpa बहुत सही बंदा है, अगर ऐसा बंदा हमारा सिंडिकेट संभालेगा तो सभी के पास पैसा ही पैसा होगा। फिर वहां पर बैठे सभी बंदे हाँ भर देते हैं और एमएलए Pushpa को नया सिंडिकेट का मालिक बना देता है और कहता है कि कल मंदिर में सब शपथ लेने टाइम से आ जाना। फिर एमएलए और Pushpa वहां से निकल जाते हैं, लेकिन मंगल शीनू Pushpa से बोलता है कि मेरे साले की लाश तो दे दे ताकि मैं उसका क्रियाक्रम कर सकूं। फिर केशव कहता है कि जिसपे तू बैठा है वो ही तेरे साले की लाश है। फिर मंगल शीनू अपने साले की लाश लेके वहां से निकल जाता है। फिर हम मंगल शीनू को बेडरूम में देखते हैं जहाँ पे मंगल शीनू लेटा होता है और मंगल शीनू की वाइफ उसके ऊपर बैठ के बोलती है कि मेरे भाई की मौत का बदला कब लेगा रे तू। लेकिन मंगल शीनू बोलता है कि अब Pushpa बहुत बड़ा आदमी बन गया है, अब उसका कुछ नहीं हो सकता है। फिर हम मंगल शीनू की वाइफ को देखते हैं जो कि मंगल शीनू का गला काट देती है और कहती है अगर बच जाएगा तो वापस आ जाइयो, मिलके दोनों Pushpa से बदला लेंगे मेरे भाई की मौत का। फिर Pushpa की माँ Pushpa के हाफ ब्रदर मुलेटी मोहन के घर पे आती है और Pushpa की शादी के कार्ड गेट पे लटका के चली जाती है। फिर मोहन की वाइफ कार्ड लेके आती है और मोहन को देती है, लेकिन मोहन कार्ड को फाड़ देता है और कहता है कि उसकी शादी कभी नहीं हो सकती। फिर हमें बताया जाता है कि डीएसपी गोविंदपा ने रिजाइन कर दिया है क्योंकि उसकी गलती से भुजंगा की मौत हो गई थी और जोली रेड्डी बदला लेने के लिए पागल हुआ जा रहा था, उसके हालात उसको इजाजत नहीं दे रहे थे। और उधर दक्षा मंगल शीनू की वाइफ को भी बदले की आग लगी हुई थी, मगर वो इंतजार करने के अलावा कुछ कर नहीं सकती थी। Pushpa को टक्कर देने वाला अब कोई भी नहीं बचा था। फिर हमें इस मूवी के एक और मेन कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस कराया जाता है जिसका नाम आईपीएस भंवर सिंह शेरावत होता है। ये हरियाणा से यहाँ पे ट्रांसफर लेके आया होता है। ये आईपीएस बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। हम देखते हैं कि आईपीएस भंवर सिंह शेखावत जंगल में बारह बंदों को पकड़ लेता है, लेकिन कार में सही से न बैठ पाने की वजह से वो दो बंदों को ऑन the spot गोली मार देता है और दस बंदे हो जाते हैं और वो आराम से बैठ के पुलिस स्टेशन चला जाता है। पुलिस स्टेशन जाने के बाद वो मीडिया में बोलता है कि वहां पर सिर्फ दस बंदे थे, दो बंदे भाग गए थे। फिर हम Pushpa को देखते हैं जो आईपीएस भंवर सिंह शेखावत को अपनी शादी का कार्ड और कमीशन देने के लिए जाता है, लेकिन वहां जाने के बाद Pushpa उसे कार्ड और कमीशन दे तो देता है, लेकिन भंवर सिंह शेखावत कमीशन लेता नहीं है। Pushpa की बहुत बेइज्जती करता है। Pushpa वहां पे सब सुनता रहता है और थोड़ी देर में कहता है कि सर आपको कितना कमीशन चाहिए। फिर भंवर सिंह शेखावत उन्हीं पैसों को रख लेता है और कहता है कि बस इज्जत की कमी थी जो मिल गई, अब तू जा सकता है। फिर कुछ दिनों तक भंवर सिंह शेखावत जो भी Pushpa को कहता है Pushpa तुरंत मान लेता है। Pushpa ऐसा हो गया था कि भंवर सिंह शेखावत के इशारों पर नाचने लग गया था। सब सोच रहे थे कि Pushpa भाई ऐसा क्यों कर रहा है, लेकिन उस दिन Pushpa की शादी से थोड़ी देर पहले Pushpa अपने कमरे से गायब हो जाता है और भंवर सिंह शेखावत से मिलने के लिए चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि Pushpa भंवर सिंह शेखावत के लिए दारू और नॉनवेज लेके जाता है और एक पहाड़ी की चोटी पर बैठ के दोनों पार्टी कर रहे होते हैं। फिर थोड़ी देर में पार्टी करने के बाद Pushpa अपने असली रूप में आ जाता है और भंवर सिंह शेखावत की बेइज्जती करने लग जाता है। और यही सब करते करते Pushpa अपने हाथ में गोली मार लेता है और फिर Pushpa भंवर सिंह शेखावत को कहता है कि कपड़े उतार। फिर भंवर सिंह शेखावत सारे कपड़े उतारता है और कहता है कि तू बहुत बड़ी गलती कर रहा है, तू गलत पंगा ले रहा है, तुझे इन सबका बदला चुकाना होगा। लेकिन Pushpa कहता है कि जब सबको पता चलेगा कि Pushpa ने भंवर सिंह शेखावत को जंगल में नंगा करके छोड़ दिया तब कितना मजा आएगा रे। ये कह के वो खुद भी अपने सारे कपड़े उतार देता है और भंवर सिंह शेखावत को कहता है कि यहाँ पे हम दोनों नंगे खड़े हैं, लेकिन हम दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। फिर Pushpa कहता है कि मेरी कहानी इसी से शुरू हुई थी, एक फैक्ट्री के काम करने से लेकर सिंडिकेट का मालिक बनने तक का सफर सिर्फ Pushpa ही तय कर सकता है। कपड़े हो या ना हो अपनी औकात सेम है। अगर मैं ऐसे नंगा भी कहीं निकल जाऊं तो सब मुझे Pushpa भाऊ कह के ही पुकारेंगे, लेकिन अगर तू इसी हालत में कहीं चला गया तो तुझे कोई नहीं पहचानेगा बिना वर्दी के, तुझे कौन जानता है, एक कुत्ता भी तेरी इज्जत नहीं करेगा, पता है तुझे। ये सब कह के Pushpa वहां से निकल जाता है और अपनी शादी में आ जाता है। फिर हम देखते हैं कि Pushpa नंगा ही अपने मंडप पे जा रहा होता है और सभी उसे कपड़े पहनाते हैं, लेकिन जब भंवर सिंह शेखावत अपने घर नंगा जाता है तो उसे उसका डॉग भी नहीं पहचानता है और उसे देख के भौंकने लग जाता है, जिससे गुस्से में आके भंवर सिंह शेखावत अपने डॉग को गोली मार देता है। फिर Pushpa के द्वारा दिए गए पैसों के बैग को लेके आता है और अपने घर के बाहर उनमें दारू छिड़क के उन्हें जला देता है। फिर श्रीवल्ली Pushpa से कहती है कि क्या हुआ। Pushpa कहता है कि किसी ने Pushpa को फ्लावर समझ लिया था, उसको समझाया कि Pushpa फ्लावर नहीं फायर है। फिर श्रीवल्ली कहती है कि बात तो आगे नहीं बढ़ी ना। फिर Pushpa कहता है कि बात तो हद से आगे बढ़ गई है, सामने कोई भी हो मैं झुकेगा नहीं। और वहाँ पे भंवर सिंह शेखावत पैसों में आग लगा के हंसने लग जाता है जैसे कोई मेंटल हंस रहा हो। फिर हमें Pushpa और श्रीवल्ली को देखते हैं और मूवी यहीं पे एंड हो जाती है। लेकिन हमें दिखाया जाता है कि मूवी का ये सेकंड इंटरवल है, मूवी का second part Pushpa the rule आने वाला है और मैं जल्दी ही इसके सेकंड पार्ट का भी एक्सप्लेनेशन आपको दूंगा। अगर हम बात करें इस मूवी के रिव्यू की तो मूवी में सभी एक्टर ने मस्त काम किया है, स्पेशल allu arjun और फहद फासिल ने, जिन्होंने भंवर सिंह शेखावत का रोल प्ले किया है। बाकी सभी एक्टर ने भी बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन उनकी एक्टिंग काफी काबिले तारीफ थी। अगर हम बात करें स्टोरी की तो मूवी को केजीएफ की तरह बनाने की कोशिश की गई है। नो डाउट मूवी फैंटास्टिक है, बट केजीएफ के लेवल की नहीं है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको ये मूवी एक बार जरूर देखनी चाहिए और आपको ये मूवी आसानी से बहुत famous OTT platform Amazon Prime पर मिल जाएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मैं इस चैनल पे बहुत सारी मूवीज की एक्सप्लेनेशन लेके आता रहूंगा, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। अभी के लिए अलविदा, हम फिर मिलेंगे एक और नई मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए thank you दोस्तों।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.